इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कक्षा एक से तीन के लिए किस तरह से सरल ऐप से स्कैन करना है। तो गेट स्टार्टेड पे जाते हैं। यहाँ से मैं क्लास चूज़ करता हूँ एक, यहाँ से अपना मंडल चूज़ करता हूँ, फिर मैं सबमिट पे जाता हूँ। तो इस तरह से आ जाते हैं। मैं केवल स्कैन बता रहा हूँ और स्कैन स्कैन का भी डेमो, ठीक है। नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट पे जाने के बाद अभी स्कैन स्टेटस यहाँ आपको जीरो शो हो रहा है, सेव स्टेटस भी जीरो है, केवल मैं स्कैन बता रहा हूँ। तो जैसे ही हम यहाँ स्कैन कंटिन्यू कंटिन्यू स्कैन पर क्लिक करते हैं तो इस तरह से खुल के हमारे पास इंटरफेस आता है। इसमें नीचे की साइड आप देख रहे होंगे यहाँ स्कैन लिखा है। इस स्कैन वाले बटन को जैसे ही आप दबाओगे तो कुछ ऐसा खुल के आपके सामने आ जाएगा। तो जैसे मैंने ये आप देख रहे होंगे A O M R sheet blank ली है, तो यहाँ से इसको जैसे ही हम स्कैन कर रहे हैं नीचे से ऊपर इसको एडजस्ट करते हैं। तो इस तरह से जब तक ये आप देख रहे होंगे कि ग्रीन इसके उसमें नहीं आता है तब तक ये गोलों के चारों तरफ यहाँ से इस तरह से इसको ऊपर नीचे करके एडजस्ट आप करते रहेंगे। लेआउट इमेज कैप्चर्ड इस तरह से आप देखते रहेंगे। यहाँ से इस तरह से ये स्कैन हो गया है। स्कैन होने के बाद स्कैन होने के बाद आप देखोगे कि ये आईडी हमारे पास खुल के आ गई है, क्योंकि ये मैंने ब्लैंक स्कैन किया है। इसके आगे क्या होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ अभी। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि जब हम स्कैन कर रहे हैं, स्कैन के बाद कुछ ऐसा डेटा खुल के हमारे सामने आएगा। ऊपर बच्चे का नाम, केयर ऑफ, उसका एसआर नंबर और आईडी यहाँ रहेगी, ठीक है। अब उसके सारे क्वेश्चन तेरह के तेरह क्वेश्चन जो हैं वो यहाँ खुलेंगे। उनके जो यदि सही हैं तो उसमें मार्क्स आ जाएंगे, यदि उसके सही नहीं है तो जीरो उसमें भर जाएगा, ठीक है, मार्क्स में जीरो भर जाएगा। तो इसमें जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे कि पेज नंबर लिखा है, पेज नंबर वन, यानी कि एक बच्चे को एक पेज में खोलेगा। यदि वो नहीं चाहिए तो उसके स्किप के लिए हम इस तरह से स्किप का बटन दबा देंगे, स्किप में सही का टिक कर देंगे तो ये स्किप हो जाएगा। वो आठ बच्चे ना सेव करके कितने सेव करेगा, सात, और इसे नेक्स्ट ले लेंगे। फिर हम देखते हैं यहाँ दूसरा पेज खुला, यदि ये भी नहीं चाहिए तो हम इसको स्किप कर देंगे। यदि हमें नेक्स्ट नहीं, ये क्यों मैं बता रहा हूँ, मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट ऐसा क्यों किया जा रहा है, ठीक है। ये हमें सब चाहिए तो हम बैक जा रहे हैं और फिर ये बैक जा रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि ये सब यहाँ से देख रहे होंगे कि नीचे से नेक्स्ट करेंगे, यानी कि एक बच्चे का है फिर नीचे से नेक्स्ट जाएंगे, उसको चेक करेंगे कि एंट्री सही हुई कि नहीं हुई है, फिर हम नेक्स्ट जाएंगे, फिर देखेंगे थर्ड पेज खुला है, फिर नेक्स्ट जाएंगे, फिर देखेंगे यहाँ से फिर सारी चीज़ें मैच करेंगे आईडी वगैरह, फिर नेक्स्ट जाएंगे, फिर यहाँ से चेक करेंगे, फिर यहाँ से नेक्स्ट जाएंगे और फिर चेक करेंगे, और फिर यहाँ से नेक्स्ट जाएंगे और फिर चेक करेंगे। इस तरह से हम आठ बच्चों का यहाँ सेव हो गया है डेटा, सॉरी आठ बच्चों का डेटा स्कैन हो गया है। वो प्रॉपरली स्कैन हुआ कि नहीं हुआ है वो देख रहे हैं। इसके बाद यहाँ दो बटन आ रहे हैं, यहाँ आप देख रहे होंगे, एक तो बैक का बटन है और एक सबमिट का बटन है। कक्षा तीन वाला मैं बता रहा हूँ। यदि आपको फाइनल सबमिट करना है तो सबमिट पे करना है, ठीक है, क्योंकि हम मुझे सबमिट अभी करना नहीं है, मैं डेमो आपको दिखाना चाह रहा हूँ, तो मुझे बैक जाना है, मैं बैक क्लिक करता हूँ तो एक एक करके ऐसे ही ये पीछे हर बच्चे का बैक होता रहेगा जो डेटा हमने देखा है। इस तरह से आठ बच्चों का वो डेटा उसके अंदर स्कैन होके आ जाएगा। तो आप समझ गए होंगे कि एक से तीन तक के बच्चों की स्कैनिंग किस तरह से होनी है। तो स्कैनिंग बताई है, उसके बाद सेव कैसे होना है, सेव पर चले जाएंगे। मैंने आपको स्कैनिंग के स्टेप बताए हैं एक से तीन वाली क्लास के लिए। अब हम समझते हैं कि क्या ये ऐप ऑफलाइन स्कैनिंग करती है। जैसा आप ऊपर देख रहे होंगे कि यहाँ मेरा नेट बिल्कुल खुला हुआ नहीं है। अब हम समझते हैं कि क्या ये ऐप ऑफलाइन स्कैनिंग भी करती है। तो जैसे ही हम स्कैन पर जाते हैं और फिर स्कैन को हम आ, क्लिक करते हैं तो फिर इस तरह से हम यहाँ से एडजस्ट कर रहे हैं, आप देख रहे होंगे, और ये स्कैन कर रही है, यानी कि layout image captured processing for, इसको ऊपर नीचे करके हम एडजस्ट कर रहे हैं। तो आपने देखा है कि इस ऐप ने ऑनलाइन स्कैनिंग भी, सॉरी ऑफलाइन स्कैनिंग भी कर ली है। जैसा बताया गया है कि स्कैनिंग के लिए नेट की आवश्यकता नहीं है। मैंने ऊपर आपको दिखाया, यहाँ नेट शो नहीं हो रहा है, नेट ऑन भी नहीं है, तभी भी इस ऐप ने स्कैनिंग कर ली। यानी कि डेटा को सेव करने के लिए नेट की ज़रूरत है, स्कैनिंग के लिए ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब उसी बात को हम कर लेते हैं। मान लो हमारे यहाँ दस बच्चे हैं, तो दस बच्चे हैं, दो बच्चे तो हमारे एक, आठ बच्चे एक सीट में हो जाएंगे, दो बच्चे हमें दूसरी सीट में लेने होंगे, मगर ये दूसरी सीट में भी आठ के आठ बच्चों की आईडी अपडेट करेगा। अब जो आपको चाहिए उस पर आप क्या कर दोगे, वो ब्लैंक छोड़ देंगे और जिसको आपको हटाना है उसमें स्किप कर देंगे। यानी कि जिस बच्चे का डेटा जो नहीं चाहिए, मान लो कि आठ में से दो भरे हुए हैं तो पहले दो हम ले लेंगे और बाकी के जो और हैं उनको हम हटा देंगे यहाँ स्किप पर जाकर। ये मैं आपको बताना चाह रहा था।